सब्सक्राइब करते करते दस तिन तक रिपोर्ट नहीं आया फिर हमने नोईडा के एक डॉक्टर है उनसे कंसल्ट किया वीडियो कंसल्टेशन से उन्होंने बोला कि सिटी चेस्ट करवाना है हम लोग भागलपुर गए और सिटी चेस्ट करवाए तो उसमें उनका इंफेक्शन आया 60% लंग्स उनका उसमें इंफेक्टेट था ड्यामें ग्लोकल हॉस्पिटल लेके आये वहां पर अड्मिट कर आया हमने आइसी उ में मेरी मदर की भी तब्यत खराब थी मेरी मम्मी और मेरे हस्बेंड दोनों एक साथ एड्मिट हुए उहां पर इतनी लापरवाही हुई उनके साथ इतनी लापरवाही हुई डॉक्टर्स आते बस विजिट के लिए दस मिनट देखके गए उसके अलावा जितने भी वहां पर नर्स थे सारे के सारे जलात से सर कोई दवाई तक नहीं देना चाहता था पेसे मेरी मदर टचुड बेटर कंडिशन में थी थोड़ी मेरे हस्बेंड बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय तक इ इम्डिसेविर नाम आप लूगों आप लुगों आभी तक सब ने सुन लिया होगा कि इतनी मुश्किल से मिल रहा है डॉक्टर ने वहां सगेस्ट किया मेरे दो दो पेसेंट थे वहां हमने बहुत मुश्किल से अरेंज किया जब व sharp injection प्लोर पर गिरा दिया उन्हों ने ह अबने कहा कि इतना महंगा इंजेक्शन है इसी का असर होके ठीक होते हिए अपने कैसे गिरा दिया उन्होंने कहा कि पचास हजर कभी गिरा देता ना तो तुम कुछ नहीं कर पाती अभी हम लोग चुप चाप वहां से सर हट गए थोड़ी दिर बाद वहां पे मेरे हस्में को मैंने देखा कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था और यूरीन पास किया था कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था सर छे घंटे से वह उती गंदगी पर पड़े हुए थे उन्होंने मुझे फिर फोन किया बस फोन कर पाते थे सर बोल भी नहीं बस मिस्ट कॉल आती थी मै कुछ परिशानी है उनको जब मैं गई तो मैंने देखा पूरे गंदे बेट पे मेरे हस्मेंट 6 फिट 2 इंच के सर पूरे गंदे पे वह सोय हुए थे सर मैंने जबरगस्ति सब को बुलाया एक आदमी था जोती कुमार करके जोती कुमार सब लोग ध्यान से इसको कबर कीज लड़की नहीं है लड़का है जोती कुमार उसको मैंने रिक्वेस्ट किया कि भाया प्लीज आप मेरे हस्मेंट की मदद कर दीजे रात में ये लोग रुकने नहीं दे रहे हैं मुझे अपने पास इस इनके पास उसने बोला ठीक है जरूर मदद करूँगा ये कहके और मैं अपने हस्में से बात करने लगी इशारे से ही वो बात कर रहे हैं मैं बोल रही थी अचानए से मेरा दूपट्टा खीचा आया बहुत जोड से मैंने सोच़ नहीं पा रहे थे वह जब अम लोग फिपी ही पीछे मुरी तो मेरे कमर पे चामर पे उस आदमी का हात था और मेर मेरे हस्बेर लैट पर पर देखते रहें कि मेरे वाहिए दुपक्टा खीच रहा है और मैंने लिखकर शुच्प गीचा और मैं ध्यान दखोंगा। मैंने बोला ठीक है भाई आप ध्यान दखना मैंने कुछ नहीं बोला उसको कुछ भी नहीं दो तीन दिन बार ऐसी कोई कोई सुविधा नहीं कुछ नहीं मेरे हस्पीन की तब यद उस दिन से बिगरी जब रात के दो बजे में मेरी मधर के बगल वाले बेड़ पे एक अंकल म तो तीन दिन के अंदर दम तोड़े हैं बिना केर के बिना नर्स के आए सारी नर्स टेबल कुरसी लगा के सो जाती थी कहती थी पागल हो गए हम ही अब मढ़ जाए इस कोरोना के चकर में तो क्यू जो आप कर रहे हो छोड़ दो आपकी जग़ कोई और आ जाएगा उसके ब बेड़ था मेरे हस्बेन के बगल वाले बेड़ पे चार लोग छे से साथ घंटे में चार लोग खतम हुए क्यों खतम हुए वो नर्स को बुला रहे थे सिस्टर आ जाओ दिक्कत हो रही है और सिस्टर नहीं आती थी एक अंकल तो बुलाते बुलाते उलटके गिर गए करण बुलाते गई हैं ऐसे सिस्टर ने लिए को झाद गई हैgens सीटरान dollar देखत के नाइट डॉक्टर्स का लाइट ऑफ और सब नीचे बिछा के मुवी देख रहे हैं और सो रहे हैं और दर्वाजा तक नहीं खोला सर् मेरे हसबें की ऐसी हालत हो कि मेरे दीधी बहुत जाके चिलाई तब एक doktor आये वहां से तो अन्होंने देखा कि उन्होंने ऐसे mask लगा होता है उतना इसा अउक्सजजन सप्लाई का पाइप होता है न वो पाइप ही नहीं लगाया था संय बस लगा के छोड़ दिया था ऑक्सीजन सप्लाई आ ही नहीं रहा था जब बहुत कम हो गया तब वो डॉक्टर आए और पाइप लगाया मेरे हस्बेन तुरंथ में जिन्दा हो गया उसी दिन से उनके दिमाग में ऑक्सीजन की किलत का डर बैठ गया सर बहुत दे बिना में पटना आए यहां पर इन्होंने कहा आइसी यू में अटेंडेंट नहीं जाओगे आप मेरे हस्बेन रोने लगे कि मेरी वाइप को भेज दो वो रहे कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोगोंने नहीं अलाओ किया सर अग मैंने देखा एंबूलेंस से हम लोग मैंने कहा सर वो बुला रहे किसी को बाहर से तो डॉक्टर मुझे कहता है अरे छोड़िये ना वो छोड़ा तो ऐसे ही बखला रहा है जब से आया है मैं मैं उस समय कुछ नहीं कर पाई तर उसके बाद उनका ऑक्सीजिन लेवल जंग 37 हो गया तब मेरे साथ मेरी दीदी थी मेरे जियाजी थे और मेरे जेट थे तब मैंने जियाजी को बॉला कि अब मेरे से नहीं रहा होगा मुझे किसी तरह से अंदर भीजवाई है तब उन्होंने जबरदस्ती मुझे अंदर भेजा और 37 से 74 मैंने कर दिया 10 मिनट में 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 बाबू का मेरे बाबू का oxygen लेवल म हम लोग कीतना देखे हम लोग क्या मरे जाए खास्ते खास्ते सब को देख ada timest चुपचा पर देखिये 15 तक सार एक टेबल पर एक लगा तार में बैठी हूँ आज एक मेहिना पर मईने ब्रश किया है एक महीने पर ब्रस किया है, मैंने बाबू को बहुत ठीक कर दिया, इतना स्ट्रॉल लगा के सर, मास्क के अंदर से स्ट्रॉल लगा के बाबू को मैंने जूस, दाल, डोटी, सब कुछ पिलाया सर, इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फर्स्ट दे बोला था, ये बचेगा नहीं, वो डॉक्टर सर, तीन-चार दिन बाद कहता है, तच्छुट क्या कर दिया अपने के साथ, ये तो एकदम ठीक हो गए गजब का फाइट दिया, आप दोनों ने मिलके, मुझे क्या पता था कि मैं फाइटते रही हूं, और ये लोग मेरे बाबू को खतम कर देंगे, इतना ऑक्सीजन का किलत सर, मेरा बाबू डड़ गया बहुत ज़ादा, ऑक्सीजन सिलिंडर देखता था और कहता था, हाँ, वो खतम हो जाएगा, वो खतम हो जाएगा, मैं कहते थी नहीं, खतम होगा बाबू, डेज़ गंटे के लिए सर, ऑक्सीजन सप्लाई बंद रहता ह MICHAELIG कर देद क्या करते हमें वी तो चाहिए था पर मेरे पास एक ही सिलिंडर था वाइपलाइन बंढ़ हो गया मेरे हस्ब़न कि बाथ लगा वव था उंको สनलिंडर से जाना था एक ही सिलिंडर साधिश मांगते ही नहीं मिला मेरे ख़तम हो गए मेरे खतब हो गे मेरा बाबू छला के अंग को ठोड के जूड़ के लिए गृटर साथ इस यहां पर इस यहां पर यहां पर अब पर जिश्वार में डॉक्टर अखिलेश गंदे कंदे इशारे कर ज्याओ कर रहता है मैं इंग्नोर कर देती थी कि मेरा हस्में नहीं पर बढ़ना कर बागर हो था चपल खोल कि मैं मारती सरह से इंसान को मैं नहीज कोकश है कि सुनियर दॉक्त की और इंट्री कर देते हैं कि फीजियो थेरपी किया गया यह विपा हुग में आपका करते JASON किया है mieszka चार बथे हैं मुछ K caution कि नहीं होती है सिर्ध कर दे आ धरंद यह बड़े डॉक्टर आये यह बड़े डॉक्टर आये उन्होंने पेसेंट को देखा नहीं बुला इसके अफीजो थेरपी वह पेसेंट को कुछ नहीं मतलब सीपैप पर पड़ा हुआ मस्ट पेसेंट और उसको देखने के लिए 24 गंडे में कोई नहीं आती है रूम बंद क पर सब्सक्राइब करें तो मेरा बाबू गया है अभी सबसे पहले तो मैं चाहती हूं कि सारे जगही सबसे पहले तो मुझे कोई प्लैटफॉर्म मिलें जिस पर मैं ये बोल सकूं टीवी पर जाके ताकि लोग बचें अब जिसके साथ जो हो नहीं हो तो सेकेंडरी है हमारे जैसे जो लोग उसे पढ़े हैं जो चोड़के भूझ जाते हैं कि पेसिंट का खयाल डॉक्टर से रखेंगे वो जाके अपने पेसिंट का खयाल रखेंगे तो सब मर जाएंगे सब्सक्राइब एक डॉक्टर एक दिन आए राजश्वर में कहते हैं और यह बेट अभी तक नहीं खाली हुआ है मतलब यह आदमी अभी तक नहीं मड़ा है एक आदमी के बारे में आप सोचो सर्जरासा आप सोचो सर्जरासा मेरे हास्मेन को वेंडिलेटर पे नहीं रखा सर वो शायक बच है और जब मेरे मेरी एक फ्रेंड है डॉक्टर उसने बात की कि अपने वेंडिलेटर भी क्यों नहीं रखा तो जूट कह रहे है कि वालों ने मना किया कि हमसे को हमें कोई सजेशन नहीं कि वेंडिलेटर पे आप रख सकते हैं कुछ भी नहीं है वो बस वेट कर रहे थे कि कि वेट काली हो